साथियों, जब मैं काशे आता हूँ, या दिल्ली में भी रहता हूँ तो प्रयास रहता है, कि बनारस में हो रहे विकास कारियों को गती देता रहूँ, कल रात, बारा साड़े बारा बज़े के बाद, जैसे मुझे अउसर मिला, मैं फिर निकल पड़ा था, अपनी काशी में जो काम चल रहे हैं, जो काम किया गया है, उनको देखने के लिए निकल पड़ा था, गौदोलिया में जो सुंद्री करण का काम हुआ है, वो बाकई हुए, देखने योग बना है, वहां कितने ही लोगों से मेरी बात्चित हुई, मैंने मडुवाडी में बनारस रेलबे स्टेशन भी देखा, इस स्टेशन का भी अब काया कल्प हो चुका है, पुरातन को समेटे हुए नमिंता को धारन करना, बनारस देश को नई दिशा दे रहा है, साथ क्यों, इस विकास का सकारत मगसर, बनारस के साथ साथ यहां आने वाले परियतकों पर भी पढ़ रहा है, अगर हम 2019-20 की बात करें तो, 2014-15 के मुकाबले में, यहां आने वाले परियतकों के संख्या, दो गुनी हुग गई है, डबल हो गई है, 2019-2020 में कोरोना के कालगण में अकेले बाबतपुर एरपोर्ट से ही 30 लाख से जादा यात्रियों का आना जाना हुआ है इस बदलाव से कासी ने ये दिखाया है कि इच्छा शक्ती हो तो परिवर्तन आ सकता है यही बदलाव आज हमारे दूसरे तिर्ट स्थानों में भी दिख रहा है केदारनाथ जहां अनेक कठिनाईया होती थी 2013 की तबाही के बाद लोगों का आना जाना कम हो गया था वहाँ भी अब रिकार्ड संख्या में असरद्धालू पहुँच रहे हैं इससे विकास और रोजगार के कितने असीम अवसर बन रहे हैं युवाओं के सपनों को ताकत मिल रहे हैं यही विश्वास आज पूरे देश में दिख रहा है इसी गती से आज देश विकास के नए किर्तेमान सापित कर रहा है कि अवसर बने सापित कर रहा है यही विकास के देश में असर देश बने सापित कर रहा है